इसके बारे मैं बताऊंगा वीडियो ध्यान से देखते रही है इसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पर प्रोफाइल के ऑप्शन पे चले जाएं सेटिंग्स में चले जाएं यहाँ पर इसके बाद यहाँ आपको ऑप्शन दिख जाता है थोड़ा सा आपको बस नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर प्रोफाइल और टैगिंग दिख जाता है सबसे पहले वीविविंग और शेरिंग वो कैन पोस्ट ऑन यूर प्रोफाइल आपकी प्रोफाइल पे कौन को ऑन पोस्ट कर सकता है आपकी प्रोफाइल पे कोई अगर अगर आपकी प्रोफाइल पे कोश्ट कर देता है तो मैंने फ्रेंग रखा है कि आपके पोस्ट क्या दूसरे लोग अपनी स्ट्योर में शेयर कर सकते हैं तो आप on and off कर सकते हैं अब tagging के section में आते हैं देखिए आप मैं में में चीज़ ही आपको बताऊंगा ज्यादा आपको confused नहीं करूंगा जो काम की चीज नहीं है वो नहीं बताऊंगा tagging who can see post that you are tagged in on your profile यानि कि अगर किसी ने tag करके रखा है आपके photo photo में आपको तो कौन देख सकता है friends देखिए बहुत से friends लोग जब photo upload करते हैं तो वहां पर आपको tag कर देते हैं तो tag कर देते हैं तो आप किसको किसे दिखाना चाहता है सबको कि अपने friends को तो आप यहां पर select कर सकते हैं अब इसके बाद reviewing तो यहां पर review में आता है tag that people add to your post before the tag appear on Facebook book तो पहले आप review कर लें यानि कि जो भी tag है जिसने भी tag कर रहा है पहले आप review कर ले आपको notification आएगा उसके बाद आप approve करेंगे तो ही आप उस photo में tag होंगे otherwise आप tag नहीं होंगे ठीके पहले review करने का option आएगा and review what other people see on your profile इस पर क्लिक करें आप review कर सकते हैं कि जब भी कोई आपकी profile में आता है तो उसे क्या क्या नजर आता है आप यहां पर देख कि उसे हटा सकते हैं या फिर ah public से यहां पर friend कर सकते हटा सकते हैं ठीक है edit करके इसके बाद review post that you again before the post appear in your profile जो भी post आपकी profile में आता है तो आप पहले उसे review करें उसके बाद ही उसे approve करें उम्मीद कर आता हम सबसे हैं में तोड़ा सा डिफिकल्ट